जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। डिफेंस की तैयारी करने वाले सभी कैंडिडेट्स का आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम मॉक टेस्ट की सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं, क्योंकि अब लॉकडाउन हो चुका है तो आपको भी ध्यान ही होगा कि जो कोचिंग है, हॉस्टल है, बंद हो रहे हैं और आपकी तैयारी में रुकावट नहीं आनी चाहिए। इसके लिए हम जो है मॉक टेस्ट की सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं हमारी जीके और साइंस की जो सीरीज़ स्टार्ट होने वाली है, उसको हम यहाँ पे शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, आपको भी साथ साथ में आंसर्स देते जाना है और जितने आंसर सही हुए वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन जो है राइट हुए हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज़ाद दस्ता किसने गठित किया? ऑप्शंस यहाँ पे आपके सामने हैं, जे बी कृपलानी, राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण और ये पटवर्धन। देखिए इसमें ये मैंने चेक करने के लिए पहले करके देखा था ये क्वेश्चन, तो इसमें सी ऑप्शन राइट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन से जो है आपको यहाँ पे बताना होगा कि कौन सा क्वेश्चन राइट है, ठीक है। तो आज़ाद दस्ता का गठन जयप्रकाश नारायण ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेल से फरार होकर भूमिगत गतिविधियों को किसने संगठित किया? यहाँ पे भी चार ऑप्शंस हैं, आपको ऑप्शन सही जो है वो बताना है। तो जयप्रकाश नारायण इसका सही उत्तर होगा। इन्होंने जो है भूमिगत जो गतिविधि हुई थी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, तो उनको संगठित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे देखेंगे हमारा, मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि किसके शासनकाल में महत्वपूर्ण उपलब्धि है? मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि किसके शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि है? अब यहाँ पे ये जो बादशाह हैं उनका क्रम दिया हुआ है, मुगल बादशाह हैं। आपको बताना है कि जो चित्तौड़ है और मुगल है उनके बीच में एक संधि हुई थी और वो कौन से राजा के शासनकाल में हुई थी? तो जहांगीर के शासनकाल में ये संधि हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगलों एवं मेवाड़ के राणा के मध्य चित्तौड़ की संधि किस शासक के शासनकाल में हस्ताक्षरित हुई थी? अब ये बताना है कि कब हस्ताक्षरित हुई थी। तो जैसा कि ऊपर आंसर था जहांगीर, उसी की बात कर रहा है, उसी संधि की ये। तो ये जो इस पे हस्ताक्षर हुए थे वो भी जहांगीर के शासनकाल में ही हुए थे। क्वेश्चन किसी भी तरह से घुमाकर पूछा जाए, आपको जो है आंसर ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अहमदनगर के निज़ाम शाही वंश का अंत कैसे हुआ? ऑप्शंस यहाँ पे आपके सामने हैं, ऑप्शंस थोड़े बड़े हैं तो आपको थोड़ा टाइम दे रही हूँ, आप आराम से पढ़ सकते हैं।
तो देखिए, अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिलाकर हुसैन शाह को आजीवन कारावास दिया गया। इस तरह से जो अहमदनगर के निजाम शाही जो वंश था उसका अंत हो गया, ठीक है। इनको आजीवन कारावास दे दिया गया था और जो अहमदनगर था उसको मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, किस शासक ने विदेशों में आधुनिक रीति पर दूतावासों की स्थापना की? कौन सा शासक था बताइए जिसने आधुनिक रीति पर विदेशों में दूतावासों की स्थापना की थी? तो जो टीपू सुल्तान हैं उन्होंने ये कार्य किया था। डी ऑप्शन सही होगा। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी करवा रही हूँ और जो डिटेल के साथ है आप हमारी बाकी क्लासेस में पढ़ सकते हैं। अभी जो है ये ओनली आपका मॉक टेस्ट चल रहा है, तो इसमें जल्दी जल्दी जितने ज़्यादा क्वेश्चन कवर हो सकेंगे वो हम ट्राई करेंगे। यहाँ पे लेखकों के या पुस्तकों के सवाल भी एग्जाम में आते हैं, तो हम यहाँ पे देखेंगे। पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक कौन हैं? ऑप्शंस हैं मुंशी प्रेमचंद, अरस्तु, संजय बारू, हर्बर्ट स्पेंसर। जल्दी बताइए। तो यहाँ पे अरस्तु जो है वो पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से है? भारत नाम की उत्पत्ति बताइए कौन से राजा के नाम से हुई है? तो यहाँ पे भरत चक्रवर्ती। आपने देखा होगा एक सीरियल भी आता था थोड़े दिन पहले, शकुंतला और जो दुष्यंत था उनका बच्चा हुआ था भरत। तो जो भरत राजा था उसके नाम से ही भारत का जो नाम है वो माना जाता है, उसकी उत्पत्ति मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिकीय भौतिकी का जनक किसे माना जाता है? Nuclear physics, father of nuclear physics, जल्दी से बताइए नाभिकीय भौतिकी का जनक किसे मानते हैं? तो रदरफोर्ड को हम मानते हैं न्यूक्लियर फिजिक्स का जनक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुषाण किस मध्य एशियाई जनजाति के वंशज थे? कुषाण। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, यहाँ पे डी ऑप्शन सही होता हुआ। ग्रेट यूची जो जनजाति थी उसके वंशज माना गया है कुषाण को। कुषाण जो वंश पूरा हमने पढ़ा हुआ है। आज थोड़ी यहाँ पे भीड़ भी बहुत है हमारे एरिया में, हालांकि लॉकडाउन है, लॉकडाउन के समय भी लोग घर पे नहीं हैं, लेकिन आप घर पे रहिए और अपनी तैयारी को शानदार बनाइए। नेक्स्ट पेज पे हम जाते हैं। अब आवाज़ क्लियर आ रही है क्या आपको?
अभी हम ऑफिस नहीं जा पा रहे हैं तो हम घर से ही जो है क्लासेस आपके लिए रन कर रहे हैं। यहाँ पे हो सकता है थोड़ी आपको आवाज़ की प्रॉब्लम हो सकती है, साउंड इशू थोड़ा हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अमर नायक प्रणाली किसकी राजनीतिक खोज थी? अमर नायक प्रणाली बताइए। तो ये विजयनगर होगा इसका सही आंसर जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी इरविन समझौता को और किस नाम से जाना जाता है? गांधी इरविन समझौता ये दिल्ली में हुआ था तो इसको दिल्ली समझौता के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। बी ऑप्शन सही होता हुआ यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो अभी हमने बात की गांधी इरविन समझौता दिल्ली में जो हुआ था वो कब हस्ताक्षरित हुआ, ये आपको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। देखिए जो सन के क्वेश्चंस होते हैं ये थोड़े हार्ड होते हैं याद करने में, तो आप इसको लिख के भी याद कर सकते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पे सही है, 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी इरविन समझौते की विशेषताएं क्या थी वो आपको बताना है यहाँ पे। तो गांधी इरविन समझौते की विशेषताएं हम देखेंगे, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। देखिए सारे ही ऑप्शन यहाँ पे सही हैं। राजनीतिक बंदियों की रिहाई की जाना, समुद्र के किनारे नमक बनाने का अधिकार देना, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है वो स्थगित करना, ये सभी गांधी इरविन समझौते की विशेषताएं थी। डी ऑप्शन यहाँ पे आपका जो है वो सही होगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आगे आता हुआ। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती कहाँ से आए थे? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती तो सिस्तान से आए थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, जिनकी दरगाह जो है वो अजमेर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत कब आए? अब आपको सन जो है वो बतानी है। ये आपने बता दिया कि सिस्तान से आए थे, सन कौन सी है जब ये आए थे भारत में? तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में आए थे, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। ऐसे बताते हैं कि ये मोहम्मद गोरी के साथ जो हैं वो भारत आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शिष्य थे? इनके गुरु का नाम बताना है और ये बताना है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शिष्य थे। देखिए ख्वाजा उस्मान हारूनी के ये शिष्य माने जाते हैं, Khwaja Usman Haruni. Next question, Khwaja Moinuddin Chishti की दरगाह का निर्माण किसने करवाया? इनकी जो दरगाह है वो किसने बनवाई वो बताना है आपको। तो मीर उस्मान अली खान ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह का निर्माण करवाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जन्म कब हुआ? जन्म बताना है आपको।
तो ग्यारह ईस्वी में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जन्म हुआ। इतिहास के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं वो हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं। स्टेप बाय स्टेप सभी टॉपिक्स के क्वेश्चन जो है हम यहाँ पे मॉक टेस्ट में कवर करते जाएंगे। तो रेगुलर क्लास देखते रहिए आप, और अगर जो भी कैंडिडेट नया है चैनल पे, एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आगे आने वाली जो वीडियोस है उसके नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जन्म कब हुआ? ग्यारह ईस्वी में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पे स्थित है? ये तो मैंने आपको बता ही दिया है कि अजमेर में स्थित है। देखिए, इस तरह से हमने आज काफ़ी सारे इतिहास के क्वेश्चन को सोल्व किया है। नेक्स्ट सीरीज़ जो है हमारी चालू रहेगी हमारे इसी चैनल पे, तो बने रहें हमारे चैनल के साथ। और हाँ, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, फ्री नोट्स अवेलेबल हैं फ्री नोट्स के लिए, और नई जो अपडेट है वो जानने के लिए आप टेलीग्राम चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं। Thank you so much, धन्यवाद।